तो दोस्तो मैं सिय दिवाक कर जगा तो दोस्तो देखिए बिट टोरेंट टोकन आपके सामने खोला हुआ है तो इसका मतलब हम बिट टोरेंट को डिसकस करने जा रहे हैं तो दोस्तो जैसा आप इसको देख पा रहे हैं बिट टोरेंट जो टोकन है देखिए इसका टैग लाइन जो है tokenizing the world's largest decentralized file sharing protocol with BTT. तो BTT जो है एक तो BitTorrent जो chain है उसका native token है उसके साथ जो MewTorrent एक बहुत बड़ा decentralized file sharing system है जो कि काफी समय से already चला आ रहा है तो BTT उसका भी एक native token है यानि कि MewTorrent अगर आपने कभी वहाँ से file डाउनलोड करी हो तो MewTorrent पे अगर आप file डाउनलोड करते हैं और वहाँ पे आपको speed ज़्यादा चाहिए तो आप BTT में payment कर सकते हैं और यहाँ पे जो seed करते हैं जो अपना files के टुकडों में बटी होती है उन टुकडों में बटी हुई files को जो लोग यहाँ डाउनलोड के लिए अवलेबल कराते हैं जिनको seeders बोला जाता है उनको BitTorrent as a price दिये जाते हैं उनकी efforts के बदले में उनकी cost के बदले में उनको BTT दिया जाता है दोस्तों तो एक तरह से यह आपका BitTorrent जो chain है उसका भी native token है और उसके अलावा यह जो आपका new torrent है उस पर भी यह token का काम करता है और यहां आप देखेंगे दोस्तों BTT एक TRC20 token है यानि कि यह Tron blockchain पे बना हुआ है तो Tron blockchain पे यह mainly बना हुआ है उसके इत्रम और energy blockchain पे भी बना हुआ है तो इस तरह दोस्तों यह तीन blockchain पे बना हुआ एक token है और अगर मैं इसके देखिए यहां अगर हम इसके products को देखते हैं तो यह देखिए BitTorrent Web, BitTorrent Classic और BitTorrent Android और crypto की अगर बात करते हैं तो BitTorrent token, BitTorrent Speed और BitTorrent File System यह सारा वही BTT का ecosystem एक बना हुआ है तो यह है दोस्तों इनके products और अगर हम यहां पे दोस्तों यहां यह देखिए अगर हम BTT को swap करना चाहते हैं तो यहां पे इन्हों ने इसके लिए swapping का भी option दे रखा है और दोस्तों यह BitTorrent का जो website है इसको यह देखिए BTT service learn how product use BTT token तो BitTorrent जो speed है यह देखिए get faster download speed and BTT token rewards तो faster download speeds आपको मिलती है how it works enable BTT and enjoy faster download speeds enable your wallet enjoy faster speed यह तरीका दे रखा है इसको आप कैसे use कर सकते हैं यहां यह आप इसको download भी कर सकते हैं दोस्तों यह इनकी website का address है BitTorrent.com पर अगर आप जाते हो तो वहां पर आपको यह सारा system जो है वहां पर available है BitTorrent file system जो इन्होंने बना रखा है यह देखिए यह सारा इनका option इन्होंने जो दे रखे हैं और उसके लावा यह देखिए यह in in exchanges में already listed है तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि यह कितनी exchanges में almost जो है जितनी भी अच्छी अच्छी exchanges है उन सब में यह already listed है यह exchanges and wallet sporting BTT airdrop program प्रोग्राम तो अगर एड़ा भी जो BTT का airdrop हुआ था उसमें यह जो है यह यह stock exchanges थी जो इसको support कर रही थी तो इस तरह दोस्तों यह है हमारा BitTorrent जो token है उसकी website और अगर इसकी मैं यह दोस्तों कोई को पे पेज़ पे चले तो इसकी यह जो supply है वह supply बहुत ही ज्यादा 990,000 करोड token जो है वो market में इसकी maximum supply है और 935,000 करोड 935,000 करोड के आसपास BTT जो है वो market में circulate कर रहे हैं तो यह सारा option है इसके सामने और market capitalization में अगर हम इसके rank की बात करें दोस्तों तो इसका rank बनता है 58 यानि कि यह top 100 में यह token आता है और अगर मैं इसके ATS की बात करूँ तो यह January 2022 में बना था और वहां से यह 72% डाउन चल रहा है और अगर मैं इसके old time low की बात करूँ तो आज से एक महिना पहले बना था जून 18 2022 को वहां से यह 35% के करीब अब चल रहा है दोस्तों तो यह है इसका सारा जो है point की कोपे detail आए दोस्तों अब इसके charts पे भी चलते तो यह जब BTT जो है यह BTT चेंज होके जब BTT C हुआ यह देखे BTT C USDT का यह one day का chart है तो यह BTT C होने के बाद 25 जनवरी 2022 को यहां list हुआ Binance पे उसे पहले BTT के token के नाम से इसको trade किया जाता था अब यह BTT C के नाम से trade हो रहा है तो 25 जनवरी 2022 को ही इसने अपना old time high बनाया था जो कि यहां देखिए आप 0.005 टाइम 025 US dollar था फिर उसके बाद इसने यहां पहला top मारा 8 February 2022 को फिर इसने दूसरा top मारा दोस्तों यह एक April 2022 को और उसके बाद यह जो है downtrend में चला गया यहां पर देखिए दोस्तों यहां इसने एक flag formation किया लेकिन यह उसको handle नहीं कर पाया और यह इसको नहीं handle कर पाया और यह नीचे चला गया फिर यहां पर देखिए दोस्तों यह range bound हुआ range में चला लेकिन range में भी यह उपर की तरफ range को तोड़ नहीं पाया और फिर यह नीचे चला गया और अब अगर हम आज की situation की बात करें तो तकरीबन पिछले एक महिने से यह फिर से flag phone कर रहा है यहां दिखिए आप इसको देख पा रहे हैं और इसी मन्त के आसपास 19 जून 2022 को तकरीबन एक मेले पहले जैसे मैं आपको बता रहा हूं इसने अपना ATL बनाया था तो यह है दोस्तों इसकी situation और यहां जैसे यह भी bound हो रहा है range bound हो रहा है flag formation कर रहा है तो अब और साथ के साथ यह देखिए अपना 50 डे का EMT हिट कर रहा है तो दोस्तों जो एप जैसे इसमें यह मालीजी ब्रेक अप करता है और market bull trend में जाती है तो कम से कम यह अपना ATS टच करेगा या उसको भी break करके ऊपर जा सकता है अगर मैं इसके technicals की बात करूं दोस्तों तो यह fundamentally एक बहुत ही अच्छा बहुत ही strong token है लेकिन चुकि इसकी supply बहुत जादा है जैसे आप को पता है यह re-denominate हुआ था और री-denominate होने के बाद bit torrent chain बना और यहां 25 जनवरी 2022 को finance पे दोबारा लिस्ट हुआ था तो उस टाइम यह 1 into 1000 की ratio में इसको जो है distribute किया गया यानि कि जिसके पास पुराना 1 BTT था उसको 1000 BTT से दिये गए तो इस तरह जो है इसकी supply को बहुत ज्यादा एकदम से बढ़ा दिया गया अब यह दोस्तों अगर market bull trend में जाती है तो कुछ भी invest करने से पहले आप अपना research जरूर कर ले और जुड़े रहे crypto की authentic जानकारी के लिए धन्यवाद